मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी तैयारी अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, अच्छी तरीके से हम आपको समझाने वाले हैं और बताने वाले हैं पूरे मतलब किताब से आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ना, वो प्रश्नों को यहाँ पर हम करने वाले हैं और आपको लगातार हमारे साथ जुड़े रहना है और अच्छी तरीके से पढ़ते रहना है, ठीक है ना। और यहाँ पर कक्षा बारह भौतिक विज्ञान की बात करेंगे, पूरे किताब से जो महत्वपूर्ण प्रश्न आपके हैं पाँच नंबर वाले ना, उन प्रश्नों को यहाँ पर हम करने वाले हैं, ठीक है ना। तो सभी लोग क्या करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे, लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम पाँच नंबर अपना क्लियर करें, देखिए क्वेश्चन तो आपको जितना बताएंगे तो ठीक है, लेकिन एक क्वेश्चन से आपको सारी चीज़ों को हम क्लियर करेंगे, मतलब उसमें कई फार्मूलेज आपके आएंगे, बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं, ठीक है ना। तो आप लोग बस अच्छी तरीके से समझिए और सवालों को समझते हुए उसको सॉल्व करने का प्रयास करिए, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए एक प्रेरक में धारा I बराबर फाइव प्लस सिक्सटीन टी से व्यक्त की जाती है। मान लीजिए कोई हमारे पास क्या एक प्रेरक है, प्रेरक मतलब जो क्या कर रहा है, प्रेरित प्रेरक कर रहा है, प्रेरित मतलब जो एक इंडक्टर जिसे आप कहते हैं, ठीक है ना, वो प्रेरक है आपके पास, उसमें धारा कितनी बह रही है, फाइव प्लस सिक्सटीन टी से व्यक्त की जाती है, ठीक। जहां आई तथा टी क्रमशः एम्पियर व सेकंड में है। ये किस में है, आई क्या है में है, आई हमारा है किस में, एम्पियर में है, और टी किस में है, सेकंड में है, ठीक। अब देखिए प्रेरित विद्युत वाहक बल दस एम वी का है, ठीक है ना, दस मिली वोल्ट का है। तो ज्ञात करना है आपको, अगर हम उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल की बात करें तो आप जानते हैं जब किसी कुंडली में हम धारा को प्रवाहित करते हैं तो उसमें क्या होता है, अपने आप एक वोल्टेज यानी क्या हो जाता है, एक वोल्टेज विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। उसी वोल्टेज का मान कितना दे रखा है, जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है दस मिली वोल्ट दे रखा है, ठीक। अब देखिए ज्ञात करना हमें पहला नंबर स्वप्रेरकत्व ज्ञात करना है, दूसरा नंबर प्रेरक में टी बराबर एक सेकेंड पर संचित ऊर्जा आपको निकालनी है, ठीक। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिएगा सभी लोग, अच्छी तरीके से इसको सॉल्व करने वाले। और हाँ, वीडियो को सभी लोग शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो का देखिए नोटिफिकेशन भी दबा लीजिएगा, ताकि जैसे ही वीडियो हम अपलोड करें आपके पास तुरंत ही पहुंच जाए, ठीक है ना। अब देखिए इसमें जो दिया है सॉल्व करेंगे इसको, ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, था समझ में नहीं आएगा। इसको सॉल्व करना है तो दिया है, ध्यान दीजिएगा क्या दे रखा है, दिया है हमें क्या दिया है, ध्यान दीजिएगा, ई बराबर दे रखा है, कितना दे रखा है, टेन एम वी दे रखा है, ठीक, मिली वोल्ट। अब एक एक वोल्ट एक मिली वोल्ट बराबर कितना होता है, ध्यान दीजिएगा टेन की पावर, ध्यान दीजिएगा माइनस थ्री वोल्ट। ये आपको लिख लेना है कि एक मिली वोल्ट बराबर कितना होता है, ठीक है ना। ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिएगा, अब जो धारा है हमारे पास, ध्यान दीजिएगा, धारा आई, ठीक, तो धारा है आई बराबर कितनी हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा, फाइव प्लस सिक्सटीन टी, क्या फाइव प्लस सिक्सटीन टी आपकी हो जाएगी, ठीक, ये आपके पास धारा हो जाएगी जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो ये आपके पास धारा हो जाएगी। और अब देखिए हमें दो चीजें दे रखा है, पहला नंबर तो विद्युत वाहक बल दे रखा है, इसको हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री वोल्ट हो जाएगा, ठीक, ये आप निकल निकाल लेंगे। और हमें धारा दे रखा है, कितना दे रखा है, शुरू में ही दे रखा है फाइव प्लस सिक्सटीन टी, ठीक, इतना आपको दे रखा है। अब देखिए हम निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा, delta I upon delta T, ठीक है ना। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसका हम क्या कर दें, समीकरण इसको हम मान लेते हैं एक मान लेते हैं, ठीक, इसका कार्य कर देते हैं हम, ध्यान दीजिएगा, इसका हम क्या कर देंगे, अवकलन कर देंगे, टी के सापेक्ष इसका हम क्या कर देंगे, अवकलन करेंगे। तो समीकरण, अब देखिए इसमें हम क्यों करेंगे ये आपको अच्छी तरीके से आगे समझाएंगे। समीकरण एक का, ठीक है ना, टी के सापेक्ष, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, क्या करने पर, अवकलन करने पर, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेल्टा आई अपान, ध्यान दीजिएगा, अब देखिए जब इसका करेंगे delta I upon delta T हो जाएगा नीचे बराबर, इसका करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, इसका करेंगे तो डी बाई क्या, D by D T five plus क्या हो जाएगा सिक्सटीन टी, ठीक। अब देखिए जब हम पाँच का करेंगे अवकलन तो जीरो हो जाएगा, ठीक, और सिक्सटीन टी का क्या होता है, वन होता है, तो यहाँ पर आपका बचेगा कितना, सिक्सटीन बचेगा, क्या बचेगा, सिक्सटीन एम्पियर प्रति सेकेंड, ठीक है ना, ये आपका बच जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिएगा जो दिया है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर E बराबर टेन एम we they रखा है और यहाँ पे टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री वोल्ट, ठीक, ये आपको निकाला हमने, क्या निकाला, delta I upon delta T का मान निकाला सिक्सटीन एम्पियर प्रति सेकेंड, ठीक, ये हमने निकाला। अब देखिए पहला नंबर इसमें हमें क्या निकालना है उसको हम ध्यान में रखते हुए इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। और सभी लोग ध्यान समझिएगा, जहां नहीं समझ में आएगा मुझे तुरंत कमेंट कर दीजिएगा, मैं अगली वीडियो में आपको तुरंत सोल्यूशन यहाँ पर देने वाला हूँ, ठीक है ना। तो अब देखिए मेरे प्यारे बच्चा लोग, अब देखिए ध्यान दीजिएगा, delta I upon delta T ये हमने निकाला सिक्सटीन एम्पियर प्रति सेकंड, कहाँ से आया, हमने समीकरण नंबर एक का क्या करके अवकलन करके इसका मान निकाला, ठीक। तो ये आपको यहाँ से आया, तो अच्छी तरीके से समझ में आया, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए अब हमें निकालना है स्वप्रेरकत्व, इसका फार्मूला देखिए, स्वप्रेरकत्व निकालना है, पहला नंबर यही दे रखा है, स्वप्रेरकत्व निकालना है, ठीक है ना। तो स्वप्रेरकत्व निकालना है, ध्यान दीजिएगा। स्वप्रेरकत्व का फार्मूला क्या होता है, एल बराबर क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, ई अपान, ध्यान दीजिएगा क्या होता है, E upon into delta I upon delta T, क्या होता है, delta I upon delta T. अब देखिए ई का मान कितना दे रखा है, हमने ऊपर निकाला हुआ है कितना, टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, यहाँ पर रख देंगे टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो इतना आपको समझ में आया, इतना आपको समझ में आया, कोई दिक्कत इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए स्वप्रेरकत्व एल बराबर के फार्मूला आप लोग पढ़े होंगे, E upon delta I upon delta T, ठीक है ना। तो अब यहाँ से ध्यान दीजिएगा, हम टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री अपान, अपान में क्या करेंगे, delta I upon delta T, यानी कि सिक्सटीन आपका हो जाएगा, ठीक, सिक्सटीन हो जाएगा बराबर। इसको सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, point six two five into ten की पावर माइनस थ्री हेनरी, ठीक है ना। अब इसको हम क्या करेंगे, मिली हेनरी भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो क्या कर सकते हैं, six point point six two five क्या हो जाएगा, मिली हेनरी, ठीक है ना। ये आप कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ से होनी नहीं चाहिए। तो यहाँ से आपका एल का मान कितना आ जाएगा, पहला नंबर हमने क्या निकाला, एल बराबर क्या निकाला, यहाँ हमने निकाला point six two five M H, ठीक। ये आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो ये आपका सॉल्व हो गया। अब देखिए एक चीज और हमें बचा जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट ये भी है और बेहद ही महत्वपूर्ण है। दूसरा नंबर हमें क्या निकालना है, ध्यान दीजिएगा। दूसरा नंबर हमें निकालना क्या है, दूसरा नंबर हमें निकालना है कि t बराबर t बराबर आ, देखिए t बराबर यहाँ पर दो सेकंड में, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा है, t बराबर एक सेकंड में, ठीक है ना। तो t बराबर एक सेकंड में, t बराबर एक सेकंड पर क्या, एक सेकंड पर क्या निकालना है हमें, हमें निकालना है प्रेरक में धारा। क्या निकालना है, प्रेरक में धारा, ठीक। हमें क्या निकालना है, t बराबर एक सेकंड पर प्रेरक में धारा, यानी क्या हो जाएगी, I बराबर, हमें I बराबर कितना दे रखा है, फाइव प्लस सिक्सटीन टी, ठीक। हमें देखिए सेकंड पर देखिए क्या निकालना है, संचित ऊर्जा निकालनी है। तो ऊर्जा निकालने से पहले हमें प्रेरित धारा को निकालना है, ठीक है ना। धारा समय कितना दे रखा है, t बराबर एक सेकंड दे रखा है। तो यहाँ से रखेंगे five plus sixteen into one, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी वन। क्या, ध्यान दीजिएगा, अब देखिए धारा कितना निकलेगी, यहाँ पर सिक्सटीन टी है, ठीक है ना, सिक्सटीन टी है, तो इसका मान जब रखेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन सेकेंड आपका आ जाएगा, ठीक है ना, आई का मान आएगा। अब देखिए ऊर्जा को निकालते हैं, ठीक है ना। इतनी बात आपको समझ में आई, सभी को समझ में आ गई होगी इतनी बात, इतना तो आप लोग को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि इतना हमें कर लेना है, ठीक है ना। अब उसके बाद देखिए आप क्या करेंगे, उसके बाद ध्यान दीजिएगा दूसरा, देखिए अब यहाँ पर आपका अभी इसलिए जो हमारा फार्मूला होता है क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, प्रेरक में क्या निकालेंगे, प्रेरक में प्रेरक में क्या निकालेंगे, संचित ऊर्जा, क्या निकालेंगे, संचित ऊर्जा, ठीक। संचित ऊर्जा क्या हो जाएगी, हाफ एल आई स्क्वायर, क्या हो जाएगा, हाफ एल आई स्क्वायर, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। तो बराबर इसको सॉल्व करेंगे, क्या करेंगे, वन बटे दो into point six two five into ten की पावर माइनस थ्री। ये देखिए एल का मान हमने निकाला हुआ है पीछे, आपको समझ में आया कि नहीं समझ में आया, इतना मान हमने निकाला हुआ है। उसके बाद आई का मान हमने अभी निकाला, कितना निकाला, ट्वेंटी वन का स्क्वायर, ठीक। अब देखिए अब यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो एक बटे दो into point six two five, ठीक, इंटू टेन की पावर माइनस थ्री इंटू चार सौ कितना, चार सौ इकतालीस, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। अब देखिए जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो कुल मिलाकर क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर तेरह तेरह सौ एक सौ सैंतीस दशमलव आठ एक इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है ना, ये आपके पास हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, जूल, ठीक है ना। अगर इसको हम और थोड़ा सॉल्व करें, ये माइनस थ्री को इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, पॉइंट वन थ्री एट, ठीक, लगभग में अप्रॉक्सीमेट क्या आ जाएगा यहाँ पर जूल में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो ऊर्जा आएगी हमारी ऊर्जा, आप इसको यू से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। तो कितना आएगा, point one three eight joule आपका आंसर आ जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो सभी लोग के सभी लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन को समझ में आया कि नहीं समझ में आया, एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है ना। सभी को क्वेश्चन समझ में आया। चलिए आगे आपको बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट वो भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है ना, और बहुत बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इसको भी अच्छी तरीके से सॉल्व करेंगे, अच्छी तरीके से समझेंगे। सभी लोग क्या करेंगे, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा इसी बात पर, ठीक है ना। तो चलिए इसको भी अच्छी तरीके से समझ, और जिन बच्चों को आ रहा है ना वो सॉल्व भी करते रहें, ठीक है ना, वो सॉल्व भी करते रहें अच्छी तरीके से। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर दिया है, क्या दिया है, ध्यान दीजिएगा, दिया है यहाँ पर कि दिया है, देखिए आपको क्वेश्चन में समझना होगा, दिया है एक पचास वाट, वाट किसकी इकाई होती है, शक्ति की होती है। तो यहाँ पर मिल गया हमें वाट मिल गया, तो P बराबर यहाँ पर कितना मिल गया, पचास वाट, कितना मिल गया, पचास वाट मिल गया। और ध्यान दीजिएगा वोल्ट किसकी, वोल्टेज की होती है, तो V बराबर क्या हो जाएगा, सौ वोल्ट, क्या सौ वोल्ट आपका हो जाएगा, ठीक। और T बराबर देखिए अब यहाँ पर देखिए, अब देखिए साठ हर्ट्ज, ठीक है ना, कितना साठ हर्ट्ज, ये आपका हर्ट्ज हो गया, ठीक है ना। और ध्यान दीजिएगा, और एक वोल्ट आपको वोल्टेज दे रखा है, B बराबर और क्या दे रखा है, B बराबर दो सौ वोल्ट, ठीक, ये आपको दे रखा है। अब देखिए हमें निकालना क्या है, लैंप के, देखिए एक पचास वाट सौ वोल्ट के वैद्युत लैंप को दो सौ वोल्ट, दो सौ वोल्ट का मेन सप्लाई होगा। ये तो आपका बल्ब की रेटिंग हो गई, ये तो बल्ब की रेटिंग हो गई कि जो बल्ब है हमारा कितने शक्ति का है, वो पचास वाट का है और सौ वोल्ट का है, ठीक। अब हमें क्या दि, दि, दिया है कि लैंप को हम क्या कर रहे हैं, दो सौ वोल्ट और साठ हर्ट्ज के विद्युत मेन से जोड़ना है। हमें इसको किससे जोड़ना है, साठ हर्ट्ज के मेन से और दो सौ वोल्ट के मेन से जोड़ना है। तो विद्युत लेंस, विद्युत मेंस में जोड़ना है, तो लैंप के श्रेणी क्रम में आवश्यक संधारित्र की धारिता ज्ञात करना है। अब उस लैंप को जब हम श्रेणी क्रम में जोड़ रहे हैं तो उस संधारित्र में धारिता की आवश्यकता कितनी होगी, ये चीज पूछ रहा है, ठीक। तो चलिए पहले हम बल्ब का प्रतिरोध निकालेंगे, उसमें बल्ब की धारा कितनी निकल रही है उसकी निकालेंगे, फिर दूसरी दशा में जो परिपथ में धारा है वो कितनी निकालेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम टोटल काउंटिंग करेंगे। कैसे करेंगे वो मैं आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर समझाने वाला हूँ, ठीक है ना। तो बस आप लोग हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो अच्छी तरीके से समझ पाएंगे, अन्यथा समझ नहीं, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही छोटा, मतलब कि लंबा भी नहीं है, छोटा भी नहीं है, मीडियम साइज का क्वेश्चन है और पाँच नंबर आपको देने वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो चलिए ये आपको दे रखा है, ठीक, निकालना क्या है समझ में आया ना, लैंप के श्रेणी क्रम में आवश्यक संधारित्र की धारिता हमें निकालनी है, ठीक। अब चलिए ध्यान दीजिएगा, पहला नंबर देखिए क्या है, हमें ध्यान दीजिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बल्ब का प्रतिरोध क्या निकालना है, बल्ब का प्रतिरोध, ठीक, ये आपको है जो कि बेहद बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए इसको अच्छी तरीके से समझते हैं। सबसे पहले बल्ब का प्रतिरोध आर बराबर क्या होता है, सभी लोग मेरे प्यारे बच्चे लोग कमेंट करेंगे, आर बराबर क्या होता है, R is equal to V square upon P, ठीक है ना। तो ये आपके लिए हो जाएगा जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो बल्ब का प्रतिरोध पूछ रहा है, ठीक है ना, अगर बल्ब का प्रतिरोध जो, जो पूछ रहा है तो हम इसको रखेंगे, इसके वोल्टेज को रखेंगे, ना कि हम इसके मेंस के वोल्टेज को रखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पचास वाट सौ वोल्ट का क्या है, वैद्युत लैंप है। तो लैंप मतलब बल्ब, बल्ब का क्या है, प्रतिरोध दे रखा है। तो वी कितना है आपका, सौ है, तो सौ इंटू सौ। इतना समझ में आया? समझ में आया सौ क्यों हम यहाँ पर रख रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर बल्ब का निकाल रहे हैं हम, इसलिए यहाँ पर लैंप का हमें निकालना होगा। ठीक, अब देखिए बटे यहाँ पर शक्ति, शक्ति कितना दे रखा है इसकी, पचास वाट, तो यहाँ पचास कर देंगे। इसको सॉल्व करेंगे आप तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, पाँच दूनी दस। सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ। अब आप बताइए प्रतिरोध का जो इकाई होता है क्या होता है, ओम होता है। क्या होता है, ओम होता है। तो ये आपका समझ में आ जाएगा। ठीक, अब देखिए बल्ब का प्रतिरोध हमने निकाल लिया। अब बल्ब की धारा को निकालेंगे। क्या निकालेंगे, बल्ब की क्या, बल्ब की धारा। ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा बल्ब की धारा आई बराबर क्या हो जाएगा, P अपान we. क्या हो जाएगा, P अपान we बराबर क्या हो जाएगा, फिफ्टी अपान, यहाँ पर P का मान हमने निकाला, P का मान पचास है और वोल्टेज का मान यहाँ से ध्यान दीजिएगा हम बल्ब के लिए निकाल रहे हैं तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, बराबर इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट फाइव एम्पियर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पॉइंट फाइव एम्पियर आ जाएगा। ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। अब देखिए दूसरी दशा में ध्यान दीजिएगा, दूसरी दशा में अगर हम देखें तो एक चीज़ और देख सकते हैं यहाँ पर, तो दूसरी दशा में परिपथ की धारा, दूसरी दशा मतलब ध्यान दीजिएगा, दूसरी दशा मतलब कि जब वोल्टेज कितना हो, दो सौ वोल्ट हो, और जब हमने देखिए ये तो आपकी पहली दशा हो गई, केवल बल्ब का हमने निकाला कि बल्ब का करंट, देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर हमें किसी बल्ब की वोल्टेज दी हुई है, उसकी शक्ति दी हुई है, तो हम उसका प्रतिरोध निकाल लेंगे और उसकी धारा भी निकाल सकते हैं। इतना बात समझ में आया। अब हम क्या कर रहे हैं, इसी बल्ब को जब दो सौ के मेन से जोड़ दे रहे हैं, देखिए इसका फिगर आपको कैसे बनेगा उसको मैं आपको बता दे रहा हूँ। मान लीजिए आपका परिपथ है, ठीक है ना, यहाँ पर आपका एक बल्ब लग गया, ठीक, ये बल्ब है आपका, एक बल्ब आपका यहाँ पर लग गया। अब इस बल्ब को, इसकी रेटिंग कितनी है मैं आपको बताऊँ, इसको कितने मेन से जोड़ा गया है, इसको मेन से जोड़ा गया है, ध्यान दीजिएगा कितने मेन से जोड़ा गया है, इसको जोड़ा गया है यहाँ पर, इसको जोड़ा गया है दो सौ वोल्ट, यहाँ पर आपका दो सौ वोल्ट साठ हर्ट्ज होगा, ठीक। और यहाँ पर देखा जाए तो पचास वाट, ठीक, पचास वाट और हंड्रेड वोल्ट का इसकी रेटिंग है, ठीक। इतना आपको इसका फिगर बना। तो पहली कंडीशन हमने इसका निकाला, हमने इसका क्या निकाला, प्रतिरोध निकाला, और हमने इसका क्या निकाला, आई करंट निकाला। प्रतिरोध इसका कितना निकाला हमने, दो सौ ओम निकाला, और इसकी करंट हमने कितना निकाला, पॉइंट फाइव एम्पियर निकाला, ठीक। अब इसकी बारी है, जब हम इसको मेन से जोड़ देते हैं तो दूसरी कंडीशन में क्या हो जाएगा कि दूसरी दशा में दूसरी दशा में दशा में यहाँ पर क्या हो जाएगा, दूसरी दशा में परिपथ में धारा, क्या परिपथ में परिपथ में धारा, ठीक। तो दूसरी दशा में परिपथ में धारा क्या हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा, आई बराबर क्या हो जाएगा, आई बराबर V अपान जेड, क्या हो जाएगा, आई बराबर V अपान जेड, ठीक है ना। ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। अब देखिए अगर हम यहाँ पर जेड को क्या माने, प्रतिबाधा माने, तो परिपथ की प्रतिबाधा क्या हो जाएगी, परिपथ की क्या हो जाएगी, परिबाधा, क्या परिबाधा, ठीक है ना। यानी जेड बराबर क्या हो जाएगा, V अपान आई, ठीक, V अपान आई हो जाएगा। हमने V का मान कितना निकाला था, ध्यान दीजिएगा, V का मान इसमें कितना है, दो सौ वोल्ट है, ठीक, दो सौ वोल्ट है। और करंट देखिए सेम होगी क्योंकि सीरीज में बन रहा है, श्रेणी में जुड़ रहा है, तो श्रेणी में हमेशा क्या होता है, करंट क्या होती है, समान होती है। तो कितना हो जाएगा, दो सौ बटे पॉइंट फाइव। इसको सॉल्व करेंगे मेरे प्यारे बच्चा लोग, कितना आ जाएगा, चार सौ ओम। इसकी जो प्रतिबाधा हो जाएगी, परिबाधा जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, यहाँ परिबाधा नहीं प्रतिबाधा, क्या प्रतिबाधा निकालेंगे, परिबाधा अलग हो जाएगी, प्रतिबाधा, ठीक है ना। तो प्रतिबाधा इसकी कितनी हो जाएगी, यहाँ पर चार सौ ओम हो जाएगी। इतनी बात आपको समझ में आई, I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, ठीक। अब देखिए एक सूत्र आप लोगों को मालूम होगा, सूत्र क्या है इसको लिखिए अच्छी तरीके से, ठीक है ना। तो सूत्र क्या है, ध्यान दीजिएगा, सूत्र हमारे पास है क्या, जेड स्क्वायर बराबर आर का स्क्वायर प्लस एक्स सी का स्क्वायर, ठीक है ना। तो इससे हम निकालेंगे तो ध्यान दीजिएगा एक्स सी बराबर क्या हो जाएगा, इसको पंचांतर करेंगे तो ध्यान दीजिएगा जेड का स्क्वायर माइनस are का स्क्वायर, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए हमें z का मान मालूम है, r का मान मालूम है, तो यहाँ सॉल्व कर ले जाएंगे। Z का मान कितना है, ध्यान दीजिएगा, z का मान कितना है, z का मान हमारे पास चार सौ है, कितना है, चार सौ का स्क्वायर और प्लस यानी माइनस यहाँ पर हो जाएगा r यानी दो सौ का स्क्वायर, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो इतनी बात आपको समझ में आई, समझ में आ गई होगी। अगर इसमें हम देखें तो सौ का स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सौ का स्क्वायर जब कॉमन ले लेंगे तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जब सौ कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर जब सब कॉमन लेंगे सौ का स्क्वायर तो यहाँ क्या बचेगा, ध्यान दीजिएगा फोर का स्क्वायर बचेगा माइनस वन का स्क्वायर बचेगा, ठीक, यहाँ पर वन का स्क्वायर बच जाएगा। यानी ध्यान दीजिएगा यहाँ पर अगर देखा जाए इसको थोड़ा दूसरी तरीके से सॉल्व करेंगे हम, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर अगर इसको हम देखें तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इसको हम सॉल्व करें तो सोलह, ठीक है ना, सोलह का स्क्वायर यानी कि यहाँ पर हो जाएगा कितना, चार जीरो भी बढ़ेगा, ठीक है ना। और ध्यान दीजिएगा यहाँ पर यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार जीरो हो जाएगा, माइनस यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर दो दूनी चार, यहाँ पर भी चार जीरो आपका आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए हम क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, सौ बाहर ले लेंगे, सौ का स्क्वायर बाहर ले लेंगे, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा बाहर सौ आ जाएगा, और यहाँ क्या बचेगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपका बचने वाला है कितना, सोलह, कितना बचेगा, सोलह, ठीक है ना। और यहाँ पर सोलह बचेगा और माइनस फोर बचेगा, ठीक है ना। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ध्यान दीजिएगा क्या आएगा, तो यहाँ पर एक्सी कितना निकलेगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आ जाएगा सौ इंटू यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखिए तो सोलह माइनस चार कितना हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, अगर सोलह माइनस चार करें तो यहाँ पर अगर इसको और ध्यान से देखिएगा तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर बारह चार सोलह यानी बारह बचेगा। फिर पुनः सौ करेंगे, अंदर क्या करेंगे, फोर इंटू थ्री करेंगे और यहाँ से फोर को बाहर निकालेंगे तो टू हो जाएगा, सौ इंटू दो, अंदर क्या बचेगा, तीन बचेगा। इसको सॉल्व करेंगे दो सौ अंडर रूट थ्री आ जाएगा। एक्सी का मान कितना आ गया मेरे प्यारे बच्चा लोग, यहाँ पर प्रतिबाधा है, इसका मान कितना आ गया, इसका मान आ गया दो सौ रूट थ्री। अब देखिए एक फार्मूला और आपको मालूम है, सूत्र क्या है, सूत्र लिख लीजिए। एक सूत्र क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, सूत्र क्या होता है, एक्सी बराबर क्या होता है, one upon two pi F C, ठीक है ना। एफ सी की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर सी बराबर हमें देखिए क्या निकालना है, संधारित्र की धारिता निकालना है, तो सी बराबर क्या हो जाएगा, one upon two pi into F into X C, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो one upon two into pi का मान थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है ना, इंटू सिक्सटी इंटू तीन सौ छियालीस दशमलव फोर, ठीक है ना, ये किसका मान है, इसका मान है। इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ छियालीस दशमलव चार, ठीक है ना, ये आएगा ओम में, ठीक है ना, ओम में है, प्रतिबाधा है, ठीक। अब देखिए जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों लोग, कितना आएगा, वन अपान एक one three zero five two three point five two, ठीक है ना। और यहाँ से अगर हम निकालेंगे संधारित्र की धारिता, क्या, संधारित्र की संधारित्र की धारिता, ठीक, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, संधारित्र की धारिता बराबर सी बराबर seven point six into ten की पावर माइनस सिक्स फैरड, ठीक है ना। ये आपका आंसर हो जाएगा। यही क्वेश्चन आपके लिए पाँच नंबर आपको देकर जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया, I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो मेरे प्यारे बच्चा लोग, इसी बात पर एक बार कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि हाँ सर मुझे समझ में आ गया, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी बहुत क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है ना। तो चलिए इस प्रश्न को भी सॉल्व करते हैं, अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करते हैं, ठीक। तो चलिए इसको देखिए क्या कर रहा है, किसी फोटान की तरंग दैर्ध्य, मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है, फोटान है, ठीक। अभी आगे आपको बताएंगे फोटान क्या होता है, फोटान की तरंग दैर्ध्य क्या होती है, सारी चीज़ों को यहाँ पर चर्चा करेंगे। मान लीजिए कोई फोटान है हमारे पास, ठीक, फोटान है, फोटान की तरंग दैर्ध्य मतलब कोई कण है हमारे पास, फोटान नाम का कण है, उसकी जो तरंग दैर्ध्य है, जो उसकी तरंग दैर्ध्य चलने की जो शक्ति है लैम्डा है, तथा द्रव्यमान यम के किसी कण की द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य समान है, ठीक, फोटान की और यहाँ पर जो तरंग दैर्ध्य जो लैम्डा है और द्रव्यमान यम के किसी कण की जो द्विब्रॉगली द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य है वो क्या है, समान है, ठीक। सिद्ध कीजिए कि फोटान की गतिज ऊर्जा तथा कण की गतिज ऊर्जा का अनुपात two lambda M C upon H है, जहां एच क्या है, प्लांक नियतांक है तथा सी प्रकाश की चाल है, ठीक। तो चलिए इसको ध्यान समझिएगा, ये क्वेश्चन आपको दो हज़ार उन्नीस में और बीस में पूछा गया प्रश्न है और दो हज़ार तेईस में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावनाएं ये बताई जा रही है, ठीक है ना। इसलिए इस प्रश्न को मैं आपको यहाँ पर लाया हूँ, ठीक। तो चलिए अब देखिए, आपको ध्यान दीजिए क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं समझ में आया। मान लीजिए क्या कर रहा है, हमारे पास कोई फोटान है, ठीक, क्या है हमारे पास कोई फोटान है, फोटान है, उसकी तरंग दैर्ध्य कितनी है, लैम्डा है, ठीक, लैम्डा है, और इसकी तरंग दैर्ध्य जितनी इसकी तरंग दैर्ध्य है और एक द्रव्यमान यम कण का भी द्रव्यमान है, ठीक है ना, और वो द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य के समान है, यानी कण की जो द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, इसकी जो द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य है ना, कौन सी, डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, ठीक है ना, ये दोनों क्या है, बराबर है, यही हमें सिद्ध करना है। तो अनुपात इसका क्या है, जो समान है तो सिद्ध आपको क्या करना है, फोटान की गतिज ऊर्जा और तथा कण की गतिज ऊर्जा का अनुपात two lambda M C upon H है। अगर यहाँ पर मैं आपको बता दूं, लैम्डा क्या है, तरंग दैर्ध्य है फोटान की, और यम क्या है, यम क्या है, कण का द्रव्यमान है, सी क्या है, प्रकाश की चाल है, और एच क्या है, प्लांक नियतांक। आप लिख सकते हैं यहाँ पर लैम्डा बराबर, आगे नीचे लिखेंगे अभी प्रूफ कर लें तब, ठीक है ना। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हम जानते हैं, क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, क्या डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, क्या डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, ध्यान दीजिएगा, लैम्डा बराबर क्या होता है, एच अपान पी। कितना, लैम्डा बराबर एच अपान पी। जहां ध्यान दीजिएगा ये आपको मालूम है डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर क्या होता है, एच अपान पी होता है। जहां एच क्या है, एच क्या है, प्लांक नियतांक है। क्या है, प्लांक नियतांक है। क्या है, प्लांक नियतांक है। ठीक, ये आपका प्लांक नियतांक है। ठीक, इतनी बात आपको समझ में आई। अब देखिए जो गतिज ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा, ध्यान से समझिएगा इसको, अच्छी तरीके से समझ में आएंगे और इसको समझाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए गतिज ऊर्जा जो होती है, कहीं जाइएगा मत, रुके रहिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। तो गतिज ऊर्जा, ध्यान दीजिएगा, गतिज ऊर्जा के इंटू ई बराबर क्या हो जाएगा, P square upon two M. कितना हो जाएगा, P square upon two M, ठीक है ना। गतिज ऊर्जा आपके पास है ये। अब देखिए ये आपका फार्मूला होता है के ई बराबर P square upon two M, ठीक, ये आपका हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, P क्या है, P अगर हम बात करें तो P आपका क्या होगा यहाँ पर, संवेग होगा अगर यहाँ पर देखा जाए, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिएगा डी ब्रॉगली क्या लिखेंगे यहाँ पर, डी ब्रॉगली, डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य के पदों में, के पदों में गतिज ऊर्जा, क्या, गतिज ऊर्जा, ठीक, ये आपका हो जाएगा। तो K into ई बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, h अपान लैम्डा का होल स्क्वायर बटे यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू एम। देखिए P बराबर क्या निकाला था हमने, P बराबर यहाँ पर हो जाएगा h अपान लैम्डा। अगर यहाँ से P बराबर निकालें, P क्या है हमारा, संवेग है, तो P बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर h अपान लैम्डा हो जाएगा, जो कि हम यहाँ पर रखेंगे h अपान लैम्डा का होल स्क्वायर बटे टू एम। तो समझ में आया ना आपका कहाँ से आया h अपान लैम्डा। तो ये डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य होता है, ठीक है ना। अगर कोई कण P संवेग से गति कर रहा है तो उसका जो तरंग दैर्ध्य होता है लैम्डा बराबर h अपान पी होता है। तो P क्या है, h क्या है, प्लांक नियतांक है। यहाँ से अगर हम P का मान निकालें तो h अपान लैम्डा हो जाएगा, और जो गतिज ऊर्जा होती है P अपान टू एम होती है, ठीक, ठीक है ना। चलिए अब देखिए P square upon two M, यहाँ से इसको निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा, इसको जब यहाँ सॉल्व करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर ऊपर बचेगा, ये लैम्डा स्क्वायर नीचे आ जाएगा, तो टू लैम्डा स्क्वायर यहाँ पर क्या हो जाएगा यम, ठीक, लैम्डा स्क्वायर एम, ठीक है ना, ये आपका हो जाएगा। इतनी बातें आपको समझ में आई, I hope आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है ना। अब देखिए ई बराबर हमें क्या मालूम है, चूंकि ई बराबर हमें क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, ई बराबर ई बराबर क्या होता है, ऊर्जा बराबर एच सी अपान लैम्डा, क्या एच सी अपान लैम्डा, जहां सी क्या है, ध्यान दीजिएगा, जहां सी क्या है, सी क्या है, प्रकाश की चाल, क्या है, प्रकाश की चाल, ठीक। अब देखिए अब क्या है, सी बराबर प्रकाश की चाल है, तो ई बराबर क्या हो जाए, एच सी अपान लैम्डा, ठीक है ना। अब देखिए अब हमें क्या निकालना है, फोटान की ऊर्जा बटे इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ठीक है ना, मतलब क्या कर रहा है कि कण की ऊर्जा, तो यहाँ पर के ई पी, क्या के ई पी अपान यहाँ पर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, के ई, क्या के ई ई, ठीक है ना, तो ये आपका हो जाएगा बराबर। सॉल्व करेंगे तो ध्यान दीजिएगा एच सी अपान यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसकी ऊर्जा कितनी है, H C upon lambda P, क्या H C upon H C upon lambda P upon यहाँ पर क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर अपान, इसका मान निकालेंगे क्या हो जाएगा, यहाँ पर फोटान की ऊर्जा है ये, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर टू लैम्डा स्क्वायर एम, ठीक है ना, तो बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ बराबर क्या हो जाएगा, एच सी अपान यहाँ पर क्या हो जाएगा, लैम्डा पी इंटू यहाँ पर ये ऊपर जाएगा तो टू एम ई इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान इंटू लैम्डा ई का स्क्वायर बटे यहाँ पर एच स्क्वायर आपका हो जाएगा, ठीक। अब देखिए चूंकि दोनों की तरंग दैर्ध्य समान है, इन दोनों की तरंग दैर्ध्य क्या होगी, समान होगी, क्योंकि दे रखा है कि तरंग दैर्ध्य दोनों की क्या है, समान है। क्वेश्चन में ही दे रखा है कि किसी फोटान की जो तरंग दैर्ध्य है लैम्डा तथा समान द्रव्य तथा द्रव्यमान यम के किसी कण की जो द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य समान है, ठीक है ना। जब समान है, चूंकि यहाँ पर दे रखा है, आगे लिखेंगे, चूंकि दोनों की जो तरंग दैर्ध्य है, ठीक है ना, दोनों की तरंग दैर्ध्य, किसकी तरंग दैर्ध्य, ध्यान दीजिएगा, किसकी तरंग दैर्ध्य, इसकी लैम्डा यानी फोटान की तरंग दैर्ध्य और यम द्रव्यमान के कण की द्विब्रॉगली तरंग दैर्ध्य लैम्डा ई, दोनों क्या है, समान है, ठीक। दोनों की तरंग दैर्ध्य क्या है यहाँ पर, तरंग दैर्ध्य यहाँ पर क्या होगी, तरंग दैर्ध्य क्या है, समान है, ठीक। जब समान है तो के ई पी, ठीक, और फोटॉन गतिज ऊर्जा बटे के ई ई यानी यम द्रव्यमान के द्विबाहुली तरंग दैर्ध्य के कण की ऊर्जा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर two lambda M C upon यहाँ पर क्या हो जाएगा एच, ठीक। तो ये आपका हो जाएगा, देखिए जब ये समान है तो एक इससे ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा एक, ठीक, और एक एच से एक एच कैंसिल हो जाएगा, बचा यहाँ पर नीचे एक एच बचा, ये तो कैंसिल हो जाएगा आपका, इससे एक क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, एक एच से एक एच कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा एक एच बचेगा, ऊपर क्या बचेगा टू एम बचेगा, लैम्डा एक बचेगा और नीचे एच बचेगा। यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, यही आपका आंसर है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया, I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, धारा घनत्व जे से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक एम के एस ए पद्धति में लिखिए तथा बीमा सूत्र भी आपको बताना है। क्या बताना है, बीमा सूत्र भी आपको बताना है, ठीक है ना। धारा घनत्व ध्यान दीजिएगा, धारा घनत्व जे आप इसे क्या समझते हैं, धारा घनत्व जे क्या होता है, धारा मतलब घनत्व, घनत्व मीन्स क्या होता है, उसकी सघनता। अब देखिए इसको ध्यान समझिएगा तभी आपको समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। और सभी लोग लास्ट तक बने रहेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके पांच नंबर वाले क्वेश्चन आने वाले हैं। तो ये क्वेश्चन पांच नंबर वाले हैं, तो इसको जरूर जरूर आप लोग पढ़िएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है ना। अब देखिए क्या कर रहा है क्वेश्चन, क्या कर रहा है, धारा घनत्व जे से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक एम के एस ए पद्धति में लिखिए तथा बीमा सूत्र भी आपको बताना है। तो धारा घनत्व यहाँ पर डेंसिटी पूछ रहा है, तो किसी चालक में, मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है, चालक है, में किसी बिंदु पर, मान लीजिए कोई बिंदु है, उस पर प्रति एकांक क्षेत्रफल से अभिलंबवत, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझाने का प्रयास करूंगा और अच्छी तरीके से बताने का भी प्रयास करूंगा, ठीक है ना, तभी आपको समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, आ, क्या कह रहा है, किसी चालक में मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है, ये कंडक्टर है, ठीक, किसी बिंदु पर प्रति एकांक क्षेत्रफल से अभिलंबवत गुजरने वाली धारा को उस बिंदु पर धारा घनत्व कहते हैं। मान लीजिए कि कोई हमारे पास क्या है, ये कंडक्टर है, ठीक, मान लीजिए इस कंडक्टर को हम ऐसे बना दे रहे हैं, कोई तार है, कोई कंडक्टर है, ठीक, और कह रहा है ये हमारी चालक है, तो किसी बिंदु पर मान लीजिए कोई पॉइंट यहाँ पर है, एक बिंदु है, ठीक, इसके प्रति एकांक क्षेत्रफल, मान लीजिए यहाँ पर इसका आंशिक क्षेत्रफल क्या है, डेल्टा ए मान लीजिए, बहुत छोटा सा क्षेत्रफल हमने डेल्टा ए मान लिया।
ए बी हमारे पास क्या है, कोई कंडक्टर है। यहाँ पर मैंने एक बहुत ही छोटा सा क्या मान लिया, एक इसका क्षेत्रफल मान लिया। अब देखिए क्या कर रहा है, इस अभिलंबवत गुजरने वाले धारा को इसके लंबवत, कहने का मतलब कि यहाँ से जो गुजरने वाली जो धारा है, जो करंट है आई, ठीक, के बिंदु पर धारा घनत्व कहते हैं। अब यहाँ पर प्रति एकांक मतलब कि क्षेत्रफल से अभिलंबवत गुजरने वाली धारा को उस बिंदु पर धारा घनत्व कहते हैं, इसे दे से प्रदर्शित करते हैं। अब यहाँ से आपको आ, एक सेकंड में या प्रति एकांक समय में जितनी धारा यहाँ से गुजर जाएगी उसी को हम क्या कहेंगे, इसका धारा घनत्व कहेंगे। बहुत सिंपल सा फार्मूला, बहुत छोटा सा आपका डेफिनेशन है, ठीक है ना। अब देखिए इसे कैपिटल जे से प्रदर्शित करते हैं, किससे, कैपिटल जे से प्रदर्शित करते हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि किसी चालक में प्रवाहित धारा आई चालक में अनुप्रस्थ क्षेत्रफल ए पर ए पर एक समान रूप से वितरित हो, क्या हो, मान लीजिए कोई हमारी चालक धारा, मान लीजिए धारा इसमें आई है, ठीक है ना, ये क्या कर रहा है, अनुप्रस्थ क्षेत्रफल ए पर, मान लीजिए इसका अनुप्रस्थ क्षेत्रफल क्या है, ए है, इस पर एक समान रूप से वितरित हो, तब उस क्षेत्रफल के किसी बिंदु पर जो धारा घनत्व होगा J is equal to I upon A होगा। इसको आप लिख लीजिए कितना हो जाएगा, J is equal to I upon A होगा। तो एम के एस ए पद्धति में इसका जो मात्रक निकलता है मेरे प्यारे बच्चा लोग, ये आपका फार्मूला हो जाएगा। जहां जहां अगर हम बात करें आई क्या है, आई क्या है, परिपथ में, ध्यान दीजिएगा, परिपथ या चालक में, परिपथ या चालक में, चालक में धारा क्या है, परिपथ या चालक में धारा है, ठीक है ना। उसके बाद ध्यान दीजिएगा ए क्या है, ए बराबर क्या है, ध्यान दीजिएगा आ, ये क्या है, एकांक क्षेत्रफल, क्या है यहाँ पर, परिपथ का, परिपथ या चालक का, परिपथ या चालक का, परिपथ या चालक का एकांक क्षेत्रफल क्या है, एकांक क्षेत्रफल आप लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो एम के एस ए पद्धति में इसका मात्रक एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर तथा बीमा यम की पावर जीरो, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर जीरो, ए की पावर एन होता है, ठीक है ना, ए की पावर वन होता है। तो ये आप लोग लिख लीजिएगा, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो चलिए एक प्रश्न और मैं आपको पांच नंबर वाला कराता हूं, जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए है, ठीक है ना। तो तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर के फोटान की ऊर्जा का मान इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आपको निकालना है। किस में निकालना है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आपको निकालना है, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर के फोटान की जो ऊर्जा का मान है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आपको ज्ञात करना है। किसमें ज्ञात करना है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आपको निकालना है इसका मान, ठीक है ना। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सॉल्व करेंगे तो अच्छी तरीके से समझिएगा, इसको भी सॉल्व करेंगे। यहाँ यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो तरंग दैर्ध्य है, जो तरंग दैर्ध्य है ध्यान दीजिएगा लैम्डा बराबर फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर, ठीक है ना। तो यहाँ पर फोटान की ऊर्जा क्या हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा, फोटान की ऊर्जा, फोटान की ऊर्जा ई बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा एच वी, ठीक है ना। अब देखिए, अब देखिए ध्यान दीजिएगा, v बराबर क्या होता है, v बराबर अगर देखा जाए तो ध्यान दीजिएगा v बराबर क्या होता है, v बराबर अगर देखा जाए मेरे प्यारे बच्चा लोग तो यहां से आप निकालेंगे क्या, c अपान लैम्डा, क्या c अपान लैम्डा, ध्यान दीजिएगा जो प्रकाश की चाल है और तरंग दैर्ध्य, ठीक है ना। तो अब देखिए चूंकि हमें मालूम है वेग बराबर प्रकाश की चाल बटे तरंग दैर्ध्य, ये आपका हो जाएगा, तो ये आपको ध्यान दीजिएगा ये आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ से हम रखेंगे इसमें, तो E बराबर क्या हो जाएगा, फोटान की ऊर्जा एच सी अपान लैम्डा हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से अगर हम देखें एच का मान हमें मालूम है कितना होता है, six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर होता है, इंटू ध्यान दीजिएगा, और प्रकाश की चाल सभी लोग जानते हैं थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर प्रति सेकंड, और नीचे लैम्डा का मान कितना दे रखा है, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, six point six into ten की power minus nineteen into three बटे क्या हो जाएगा फाइव बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा three point nine six into ten की पावर माइनस नाइनटीन वोल्ट। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, इसको हम सॉल्व करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चा लोग यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब देखिए वोल्ट में है, इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालिए, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में क्या हो जाएगा, three point nine six into ten की पावर माइनस नाइनटीन बटे क्या हो जाएगा one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन बराबर क्या हो जाएगा two point four seven five electron volt. तो यहाँ पे ई बराबर क्या हो जाएगा two point four seven nine electron volt, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर हो जाएगा जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मेरे प्यारे बच्चा लोग। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट्स सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।